गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल civil engineer's bro में। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में एक बार फिर से नई बहाली आने जा रही है, लगभग दस हज़ार एक सौ एक पदों पे होगा और इसकी प्रक्रिया पूर्णतः पुराने वाले प्रक्रिया से बदल दी गई है। जो नए अभ्यर्थी होंगे जो 2022 में पास आउट किए हैं, अगर वो नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखें और किसी भी ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं उस ग्रुप में ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। तो जैसे पता है कि पुराना जो प्रक्रिया है 2019 का जो नियमावली था उसमें अंक आधारित यानी कि आपके एकेडमिक मार्क्स के अंक के आधार पे सिलेक्शन होता था, लेकिन जो 2022 की बहाली है यूँ कहें कि री वैकेंसी यानी कि जो वैकेंसी आई थी सितंबर माह में उसको कैंसिल कर कर उतना ही वैकेंसी जो है निकाला जाएगा जल्द ही। और ये पूर्णतः जो होंगे सीबीटी बेस्ड होंगे, मतलब कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पे सिलेक्शन होगा। अब इसके पीछे क्या मजबूरी रही होगी या क्या कारण रहा होगा जो चलती हुई बहाली से विभाग को कूद पर कूद जाना पड़ा और नई प्रक्रिया लाना पड़ा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और थोड़ा डिटेल्स में जानने का प्रयास करेंगे कि कैसे आखिर नई पर, नई बहाली को फुलफिल किया जाएगा और क्या एलिजिबिलिटी रहेगा और कब तक यह बहाली आने का संभावना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, अब जो एग्ज़ाम लेने का जो जिम्मा है वो B C E C E का है, मतलब जो बिहार गवर्नमेंट के पॉलिटेक्निक कॉलेज से पास आउट छात्र हैं उनको पता है इस बोर्ड के बारे में, संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परिषद, वहीं से सभी लोग एंट्रेंस पास करके एडमिशन लिए हैं। तो एक बार फिर से आपका एंट्रेंस वही बोर्ड लेने जा रही है, लेकिन अब का जो होगा एंट्रेंस वो स्टूडेंट वाला नहीं होगा, एक जॉब वाली फीलिंग्स होगी। ठीक है, तो देखिए टाइटल में है भूमि सुधार विभाग में दस हज़ार पदों पर नई प्रक्रिया से बहाली, फिर से जमा होंगे आवेदन। यहाँ पे साफ कर कह दिया गया है कि फिर से होंगे आवेदन जमा। तो देखिए पूरा डिटेल्स में देखिएगा, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग में दस हज़ार से अधिक पदों की बहाली नई प्रक्रिया के तहत होने वाली है। इन पदों के लिए पहले किए गए आवेदन अमान्य कर दिए गए हैं। तो जो भी सोच रहे हैं कि हम तो फॉर्म भर दिए हैं फिर से भरना होगा क्या, तो बिल्कुल फिर से भरना होगा और नए छात्र को इसमें फिर मौका मिलने वाला है। यानी अभी तीन लाख फॉर्म गिरा था हो सकता है इससे ज़्यादा गिर जाए या उससे कम भी हो सकता है। इसलिए कम होगा क्योंकि अगर सीबीटी बेस्ड होने जा रहा है तो जो भी फर्जी है, जो डायरेक्ट डिग्री लिए हैं, जो कभी कॉलेज नहीं गए हैं, वो तो फॉर्म भरने से पीछे हट जाएंगे। इस आवेदन के लिए कोई शुल्क नहीं लिया गया था। विभाग ने बिहार विशेष सर्वेक्षण मानदेय आधारित संविदा नियमावली 2019 में संशोधन कर दिया है। जैसा कि मैंने शुरू में ही बता दिया है अपने इंट्रोडक्शन में ही, संशोधन के बाद इन पदों के चयन की जिम्मेवारी बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परिषद को दे दी गई है। विभाग ने यह निर्णय फर्जी अंक एवं प्रमाण पत्र के आधार पर बहाली की आशंका को चलते के चलते किया है। तो देखिए, यह पेपर में भी साफ कर दिया गया है कि आखिर क्या वजह थी जिस वजह से आ, चलती ट्रेन से सुसाइड करना पड़ा विभाग को और एक नए नियमावली, एक नए पैटर्न को लाना पड़ा है। तो कहा जा रहा है कि फर्जी अंक एवं प्रमाण पत्र के आधार पर बहाली की आशंका होने की वजह से ये ऐसा किया गया है। अब देखिए, जांच के दौरान फर्जी अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र पर बहाल सैकड़ों लोग पकड़े गए थे। जो पिछली बहालियां थी उसमें इन्हीं फर्जीवाड़ों के कारण जो बेटिंग में पड़े हुए थे अभ्यर्थी, उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया था। और <clears throat> चलिए देखते हैं आगे। नियमावली में संशोधन के बाद पार्षद नए सिरे से आवेदन मंगवाएगा। लिखित परीक्षा के आधार पर मेरिट लिस्ट बनेगी बनेगी फिर साक्षात्कार होगा। देखिए, इसमें साक्षात्कार भी होने जा रहा है, इंटरव्यू होने जा रहा है। तो बहुत बड़ा अपडेट है जो कि पहले डायरेक्ट जो है कि डिग्री दिखाओ नौकरी पाओ वाला अब किस्सा ख़त्म हो चुका है। आपको सीबीटी एग्जाम पास कर कर साक्षात्कार के लिए भी आपको इंटरव्यूअर के सामने बैठना पड़ेगा। देखिए, चयन में पदवार कुल रिक्त के 50 प्रतिशत तक की प्रतीक्षा सूची का प्राविधान किया गया है। तो देखिए, 50 प्रतिशत छात्रों को जो है कि वेटिंग में रखा जाएगा। <clears throat> सर्वेक्षण पूरा होने के साथ ही यह पद भी समाप्त हो जाएगा। तो पूर्णतः अभी तक का बहुत बड़ा अपडेट कि यह पूर्णतः कॉन्टैक्ट ही रहेगा। आप लोग जो सोच रहे थे कि सीबीटी एग्जाम लेगा तो इसको परमानेंट कर दे, परमानेंट बहाली बना दे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। जैसे पूर्ण सर्वेक्षण का काम होगा वैसे ही यह पद समाप्त कर दिए जाएंगे। नियमावली में पद के साथ न्यूनतम योग्यता का भी निर्धारण किया गया है। विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के लिए सिविल इंजीनियरिंग में स्नातक एवं दो वर्ष का अनुभव अनिवार्य है। विशेष सर्वेक्षण कानूनगो के लिए सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा एवं दो वर्ष का कार्य अनुभव अनिवार्य है। विशेष सर्वेक्षण अमीन के लिए सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा और समान अमीन के लिए किसी मान्यता प्राप्त आईटीआई से सर्वेयर ट्रेड दो वर्षीय कोर्स का प्रमाण पत्र होना चाहिए। विशेष सर्वेक्षण लिपिक के लिए स्नातक और कार्यालय परिचारी के लिए मैट्रिक की योग्यता तय की गई है। नियोजन की बाकी शर्तें पूर्व की तरह ही होगी। राजस्व भूमि सुधार विभाग मंत्री आलोक कुमार मेहता ने कहा कि सरकार के इस कदम से पारदर्शिता सुनिश्चित होगी और अधिक योग्य को सरकारी नौकरी में आने का मौका मिलेगा। तो ये चीज़ें 2019 की बहाली में ही होनी चाहिए थी। जैसा कि जितने फर्जी वाले ज्वाइन किए उनकी वजह से बेटिंग वाले वंचित रह गए और न जाने कितने धक्का मुक्की कितने आ, उन्होंने परेशानियों का सामना झेला है और लोगों का सुना है। तो ये चीज़ पहले ही हो जाना चाहिए था, लेकिन चलिए देर सवेर जो होता है अच्छा होता है, अंत भला तो सब भला। अब एग्ज़ाम बेसिस होने वाला है तो अब आप सभी को होना चाहिए कि एग्ज़ाम की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, ठीक है। तो अब ये उम्मीद में मत रहे कि सामान्य प्रशासन विभाग जो है अपना डिसीजन वापस लेने जा रहा है, ठीक है। तो सम जो होगा अब एग्ज़ाम बेसिस पे होगा। देखिए ऐसे इस वीडियो को देखिए यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने ग्रुपों में शेयर कीजिए, जिस भी ग्रुप में है शेयर कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।